पूरा देश कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहा है, लेकिन इस जंग में देश ने अपने एक बहादुर सिपाही को खो दिया। कोरोना की जंग में जूनी इंदौर थाना के इंचार्ज devendra chandravanshi की मौत से पूरे पुलिस महकमे में शोक की लहर है। लॉकडाउन में कर्तव्य निष्ठा के साथ ड्यूटी निभा रहे पुलिस इंस्पेक्टर देवेंद्र की मौत से न केवल इंदौर बल्कि पूरे प्रदेश की आंखें नम हैं। कटनी में भी पुलिस बल इंस्पेक्टर देवेंद्र की मौत पर शोकमग्न है। कटनी शहर के थानों में पुलिस ने अपने शहीद साथी देवेंद्र को नम आंखों से याद कर श्रद्धांजलि दी और उन्हें याद कर पुष्प अर्पित करते हुए गहरा दुख व्यक्त किया।
कोरोना संक्रमण को देखते हुए ये पूरे भारतवर्ष में भी लॉकडाउन की स्थिति बनाई रखी गई है। उसी परिप्रेक्ष्य में इंदौर में जूनी इंदौर थाना प्रभारी निरीक्षक श्री देवेंद्र सिंह चंद्रवंशी भी अपनी ड्यूटी के दौरान कोरोना वायरस से संक्रमित हुए। संक्रमण में उपचार के दौरान उनकी असामयिक आज मृत्यु हो गई है। उसी उसमें हम लोग शोक संवेदना व्यक्त करते हुए थाना कुठला कटनी में गणना के दौरान दो मिनट का शोक व्यक्त किया गया एवं उनकी प्रतिमा में पुष्पांजलि अर्पित की गई है। इस योद्धा को हम पुलिस परिवार की ओर से सत सत नमन एवं उनकी मृत्यु को लेकर उनके परिवारजनों को भगवान धैर्य एवं साहस के साथ जीवन जीने की अग्रिम लाइन क्लियर करे।
आपको बता दें कि कोरोना की जंग लड़ रहे जूनी इंदौर थाना के थाना प्रभारी devendra chandravanshi की मौत रात तीन बजे हो गई। कोरोना पॉजिटिव पैंतालीस साल के devendra chandravanshi का पिछले दस दिनों से इंदौर के अरबिंदो अस्पताल में इलाज चल रहा था। इंदौर में पदस्थ इंस्पेक्टर devendra chandravanshi शाजापुर जिले के गांव रनायल के रहने वाले थे। News desk.